अभियास्कुल ग्लासिज में आपका स्वाकत है वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक एक्जाम्पल जो प्रिंसिपल आइडियल डोमेन नहीं है तो हमें पैता है कि प्रिंसिपल आइडियल डोमेन के एक्जाम्पल्स कौन-कौन से होते हैं जैसे अगर आप बात करो Z की अगर आप बात करो किसी field की तो ये सारे आपको PID देखने को मिलेंगे PID का मतलब होता है कि इसका कोई भी आप ideal ले लिजिए वो आपके पास एक single element से generate हो जाएगा तो वो होता है principle ideal domain पर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि Z square root minus 5 यह एक ideal है यह principle ideal नहीं है तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम हमारे पास जो दिया हो है Z square root minus 5 हमें इसका एक ideal दे दिया I ठीक है I ideal क्या होगा आपके पास 3,2 plus square root minus 5 हमें यह चेक करने कि यह जो ideal है यह principle ideal है या नहीं है तो basically यह principle ideal नहीं है ठीक है तो मतलब कि यह ideal एक single element से generate नहीं हो रहा यह हम prove करेंगे तो इसका मतलब यह जो given आई यह आपके पास principle ideal domain नहीं है PID नहीं है तो शुरू करते हैं तो if possible अगर possible है तो हम मान लेते हैं कि जो यह I है वो principle ideal है तो I को हम किस से लिख सकते हैं एक element से generate करवा सकते हैं इसका मतलब क्या होगा कि हम I को एक element से generate करवा सकते हैं E और B किस से belong करेंगे integer से belong करेंगे अगर यह term लिखी हुई है तो जो coefficients होते हैं वो सारे आपके integer से belong करते हैं ठीक है अब इसका मतलब यह हो जाएगा कि अगर ideal पूरा का पूरा एक single element से generate हो रहा है तो 3 भी इसी element से generate होगा और ये element भी इसी element से generate होगा तो हम लिख देते हैं कि 3 equal to P plus Q square root minus 5 into A plus B square root minus 5 ठीक है और 2 plus square root minus 5 equal to मान लेते हैं R plus S square root minus 5 into A plus B square root minus 5 ध्यान देने वाली बात ये कि ये single element तो generate कर रहा है पर इसके साथ कोई multiple तो होगा ना जो 3 को generate करेगा इसलिए हमने P plus Q square root minus 5 को multiply किया है जैसे मान लो कि अगर मैंने बोला कि 8 generate होता है 4 से तो आप 2 को तो multiply करोगे ना 4 के साथ जैसे 12 मान लो generate हो रहा है 4 से तो 3 into 4 करोगे तो कोई element तो करोगे ना multiply तो 3 और 2 plus square root minus 5 को हमने इस तरह के से लिख दिया इसे equation number 1 मान लेते हैं और इसे equation number 2 मान लेते हैं अगर हम इनके complex conjugate consider करें जैसे अगर इसका complex conjugate consider करें जैसे equation number 1 का तो आपके पास मिलेगा P minus Q square root minus 5 and A minus P square root minus 5 और equation number 2 का जो complex conjugate होगा 2 minus square root minus 5 R minus S square root minus 5 और A minus B square root minus 5 मान लेते हैं यह हमारे पास equation number 3 है तो हमें अब क्या करने है equation number 1 और equation number 3 को multiply करने है तो जब हम इसे multiply करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा 9 equal to P square plus 5 Q square into A square plus 5 B square अब देखो दो numbers का multiple line हा रहा है possibilities क्या क्या लाई करेंगी या तो ये भी 3 के equal हो या या ये भी 3 के equal हो ठिक है या ये 1 के equal हो या ये 9 के equal हो या ये 1 के equal हो सिरफ और सिरफ ये तीन possibilities होंगी तो अगर हम सबसे पहले आजूम करें कि A square plus 5 B square 3 के equal है तो ये तो possible ही नहीं है क्योंकि इसका कोई भी integer solution आपको नहीं देखने को मिलेगा आप सोचके देखो कि एक number का square plus 5 times b का square equal to 3 तो ये कभी possible नहीं होगा integers के case में इसका कोई भी integer solution नहीं है no integer solutions तो ये case आपका खतम हो जाएगा case number 1 कि अगर मतलब कि ये 3 into 3 की form में लिख सकते है similarly p square plus 5 q square भी 3 के equal नहीं हो सकता second case आपको क्या देखने को मिलेगा second case में ये देखने को मिलेगा कि हम मान लेते हैं कि a square plus 5 b square 9 के equal है a square plus 5 b square किसके equal है 9 के equal है तो case 2 हमारा क्या हो गया कि अगर a square plus 5 b square 9 के equal है तो P square plus 5 Q square को किसके equal होना पड़ेगा 1 के equal होना पड़ेगा ठीक है तो इसका मतलब तो P को 1 होना पड़ेगा plus minus 1 हो सकते हैं और Q को होना पड़ेगा 0 ठीक है यह तभी possible है न P square plus 5 Q square equal to 1 अगर P की value plus minus 1 हो अगर ऐसा होते हैं तो हम क्या करेंगे equation number 1 में हमारा P की value 1 put करेंगे plus minus 1 put करेंगे और यह वले time as it is आजाएगे आपके पास तो equation number 1 कैसी दिखेगे आपको फिर उस case में कि 3 equal to plus minus A plus B square root minus 5 आपको इस form की दिखेगी वो equation और अगर इस equation को हम equation number 2 में use करें 2 में use करने का मतलब है कि हम A plus B square root 5 के जिगह पे हम 3 लिखेंगे इसके जिगह पे equation number 2 में plus minus 3 लिखेंगे तो आपके पास क्या बनेगा 2 plus square root minus 5 equal to plus minus 3 R plus S square root minus 5 ध्यान देने वाली बात यहाँ पे एक और है कि अगर मानलो आपने लिखा 8 equal to 2 into 4 तो 2 divide करेगा 8 को 4 divide करेगा 8 को तो यहाँ पे यह number इन दोनों का multiple है तो इसका implied meaning क्या होगा कि 3 divide करेगा 2 plus square root minus 5 को जो कि एक contradiction है जो कि not true ऐसा नहीं होता है कि 3 divide करेगा इस number को तो यहाँ पे आपका case number 2 भी गलत सावित हो गया कि अगर A square plus 5 B square 9 के क्वल हो गया अब case number 3 पे move on करते हैं कि अगर A square plus 5 B square 1 के क्वल हो जाए थर्ड case हमारे पास क्या हो गया case 3 कि अगर A square plus 5 B square 1 के क्वल हो गया तो हमारे पास जो given ideal था जो हमने I assume किया था कि एक single element से generate हो रहे है तो इसमें A की value कितनी होगी 1 होगी और B की value 0 तो मतलब कि ideal किस से generate हो जाएगा इसका मतलब A की value 0 होगी और B की value 1 होगी और B की value 0 होगी तो इसका मतलब जो हमारा ideal है वो सिरफ एक single element 1 से generate हो रहे है ठीक है इसका मतलब 3 और 2 plus square root minus 5 वो किस से generate हो रहे है वो single 1 से generate हो रहे है 3A प्लस 2 प्लस स्क्वेर रूट माइनस 5 इंटू B बिटा, बिटा मान लिजी आप इसे और इसे अलफा मान लिजी इस फॉर्म में और अलफा और बिटा किससे ब्लॉंग कर रहे हैं Z स्क्वेर रूट माइनस 5 से ठीक है अब हम क्या करते हैं कि यह जो पर्टिक्लर रिक्वेशन है इसमें दोनों साइड मल्टिप्लाई करते हैं एक नमबर 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 से तो आपको कह देखने को मिलेगा यह बनेगा आपके पास 3 इंटू 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 एलफा माइनस 3 बीटा ठीक है जब आप 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 से मल्टिप्लाई करोंगे तो a प्लस b a माइनस b का फॉर्मॉला लगके यहां पर माइनस का साइन आ जाएगा तो अब इसमें से आपके पास कॉमन निकल रहा है 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 एकुल तो 3 टाइमस 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 एलफा माइनस बीटा अब फिर से वही सेम सिचेशन आगी अगर 8 एकुल तो 4 इंटो 2 है तो 4 डिवाइड करेगा 8 को या 2 डिवाइड करेगा 8 को तो यहाँ से 3 डिवाइड करेगा 2 माइनस स्क्वेर रूट माइनस 5 को, जो कि फिर से एक contradiction arise कर रहे हैं, जो कि ऐसा नहीं होता आपके पास, तो इसका मतलब कि जो हमने suppose किया था वो गलत है, हमारी जो assumption है, supposition है, वो गलत है, तो इसका मतलब आई जो है, वो एक principle ideal नहीं है, आई क्या नहीं है, एक principle ideal नहीं है, तो यह चीज़ आपको ध्यान रुखनेंगे हैं, फिर से एक बार go through करते हैं, पूरे solution को, ठीक है, आपके पास simply paper में यह आ सकते हैं कि prove that कि this particular integral domain is not principle, सिर्फ इतना पूचा जाएगा, और जब आप statements की बात करोगे, UGC net के point of view से, तो वहाँ पे direct आपके पास A, B, C, D statements में एक statement होगी कि, Z of square root minus 5 is a PID, ठीक है, तो वहाँ पे यह statement भी गलत हो जाएगी, PID होने का मतलब है कि इसका कोई भी ideal एक single element से generate हो, हमने इसका एक ideal यह consider कर लिया, यह इसका particular ideal है, ठीक है, इस ideal को हमने क्या किया, हमने मान लिया कि यह एक principle ideal है, मतलब कि इस single element से generate हो रहे है, तो 3 और this element 2 plus square root minus 5, इन दोनों को हमने मान लिया कि इन से generate हो रहे है, फिर हमने इनका complex conjugate लेके square कर, multiply कर दिया, तो आपके पास यह equation बनी, इस equation की 3 possible solutions है, 33, 19 और 91, अगर आपके पास सबसे पहले वाला solution नहीं हो सकता, क्यूंकि इस case में कोई भी integer solution आपको नहीं मिलेगा, second case में जब आपने a square plus 5, b square की value 9 put की, तो p की value 1 आगी, p की value 1 आने के बाद आपने क्या किया, कि यहाँ पे p की value 1 put कर दी, और q की value 0, तो a plus b की value आपके पास 3 के equal आगी, और यह value आपने यहाँ पे put कर दी, तो इससे पता चल रहा था कि 3 divide करेगा इस number को, जो कि ए contradiction arise कर रहे है, फिर आपके पास third case क्या बनादा, कि अगर a square plus 5, b square 1 के equal हो, तो इसका मतलब a को तो 1 होना पड़ेगा, और b को 0 होना पड़ेगा, तो आपका जो ideal एक single element से generate हो रहे है, तो वो ideal 1 से generate होगा, वो ideal किस से generate होगा, 1 से, तो उस case में आपने इसे क्या लिखा, कि जो यह हमारा जो given ideal था, वो पूरा का पूरा 1 से generate हो रहे है, मतलब आप 1 को linear combination की form में लिख सकते हो, इन दोनों elements के, इन दोनों elements के linear combination की form में, फिर हमने दोनों side, क्योंकि हमें disprove करने हैं, तो दोनों side हमने इस number से multiply कर दिया, और उसके वाज़ फिर से contradiction arise होगी, see, ऐसे questions में जब आप first time कर रहे हो, तो आपको नहीं पता चलेगा, कि अच्छा इस number से multiply करने हैं, अच्छा ये एक element से generate हो गया, आपको एक बार concept समझने हैं, कि अच्छा ऐसा है, ठीक है, moreover बहुत सारे बच्चों को एक बार में ये चीज़े नहीं समझ में आते, तो वीडियो को या concept को बारी बारी अपनी books में से पढ़ो, देखो, ठीक है, और थोड़े time के बाद आपको समझ आने शुरू हो जाएगा, कि ये चीज़ बहुत beautifully written है, इसमें कुछ भी ऐसा बहुत illogical नहीं है, सारी चीज़ depend करती है आपके interest के उपर, ठीक है, तो finally, ये जो था, ये PID नहीं है, टीक है, झाल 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 झाल